दो बहनों ने लिया सबसे बड़ा चैलेंज बालों को लंबा करने के लिए और बालों को घना करने के लिए। जी हाँ, हेलो एवरीवन, मैं हूँ चिश्तिया और आप देख रहे हैं Chish Beauty, जहाँ हम बात करते हैं फैशन, ब्यूटी और डीआईवाईज़ की। यहाँ आप देख रहे हैं ये है नाज़नीन दी और यहाँ पर हूँ मैं है। हम दोनों ने एक बहुत ही अमेजिंग चैलेंज स्टार्ट किया है। आप लोग नए हैं चैनल, आप में से जो भी करना चाहते हैं इस चैलेंज को वो भी स्टार्ट कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम इस टोनर को बनाते हैं, फिर एप्लीकेशन हम देखेंगे। यहाँ पर मैंने दो बड़े कप पानी के लिए हैं, एक भगोना लिया, दो कप पानी के इसमें ऐड किए हैं। ओके, इसको हम थोड़ा गर्म होने देंगे, पानी को बॉईल होने देना है। बॉईल होने के बाद में यहाँ पर कुछ इंग्रेडिएंट मैंने ऐड किए हैं। इसमें है स्टार, जो कि ये फूल चक्री आती है, है ना, सौंफ है दो चम्मच, और यहाँ पर है ये दालचीनी, सिनेमन, ये है एक से दो, आप छोटे-छोटे देख लीजिए स्टिक। तो इतना हमने लिया है, ठीक है। और ये जो फूल है ये टोटल दो फूल है, क्योंकि एक आधा आधा हो गया था इसलिए, ठीक है। तो इतना आपको क्वांटिटी में लेकर पानी के अंदर तीनों इंग्रेडिएंट को डाल देना है। ओके, अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ, ये जो टोनर है ये सबसे ज़्यादा बेहतरीन टोनर इसलिए बनने वाला है क्योंकि ये आपके डैंड्रफ के लिए रामबाण टोनर है। मतलब आपका अगर डैंड्रफ है बहुत ज़्यादा तो आपका डैंड्रफ इंस्टेंटली है वो कम करेगा, डैंड्रफ को हटाएगा, रिमूव करेगा। बार बार जो डैंड्रफ आ जाता है उसे आने नहीं देगा। और जिन्होंने मेरा तेल ले लिया, मेरा ऑयल जो Chish Beauty ऑयल बाय कर लिया है, उस ऑयल के साथ में भी आप इस टोनर को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सो हमने ये तीनों चीज़ें डाली। इसके बाद में हम एक इंग्रेडिएंट और डालेंगे जो कि है जिंजर। इसका छोटा सा टुकड़ा मैंने जिंजर का लिया, इसको मैं इस तरह से क्रश कर रही हूँ। ओके, एंड क्रश करके और इसको भी आपको उसमें डाल देना है, ठीक है। सो अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ, जिंजर जो है ना इससे बालों की थिकनेस बढ़ती है, ठीक है, जड़ें रूट्स है ये मजबूत होती है। और दालचीनी जो हमने स्टार्टिंग में डाली, दालचीनी जो कि सिनेमन, इससे भी आपके रूट्स है वो स्ट्रॉन्ग होती है, ठीक है। काफ़ी लोगों का कंसर्न रहता है कि हमारे बाल जो झड़ते हैं ना वो सीधा हेयर रूट से झड़ते हैं, तो अब आपके बाल हेयर रूट से नहीं झड़ेंगे। ये टोनर इतना बेहतरीन है। इस टोनर को आठ से दस मिनट आपको मीडियम फ्लेम पे कुक करना है। ओके, सो हम दोनों ने चैलेंज लिया है कि बालों को तेज़ी से लंबा करना है, घना करना है। मेरे बाल ऑलरेडी लंबे हैं, बहुत ज़्यादा लंबे, मुझे फ्लोर लेंथ तक करना है। और नाज़नीन दी चाहती हैं कि मेरे अभी जितने हैं तो उनके भी नी लेंथ बाल हो जाएं, ठीक है। तो ये चैलेंज हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया और बहुत ही बेहतरीन वीडियो आ रही है। आप में से जो भी चैलेंज लेना चाहता है हम लोगों के साथ, आप भी स्टार्ट कर दीजिए अपना चैलेंज, ठीक है। सो गाइज आठ से दस मिनट के बाद में आपको फ्लेम को ऑफ कर देना है, ठीक है। ऑफ करके और ठंडा होने के लिए रख दीजिए। उसके बाद में आप इसको छान के एक स्प्रे बॉटल में भर लीजिए और जो बच जाएगा इसको आप लोग यूज़ कर सकते हैं ड्राई करके और किसी में भी, ठीक है। गाइस यहाँ पर टोनर रेडी है पूरा, देखिए ये टोनर बना लिया है। एंड एप्लीकेशन मैं भी करने वाली हूँ और नाज़नीन दी भी एप्लीकेशन करने वाले हैं। सो नाज़नीन दी आ चुके हैं और ये अपना एप्लीकेशन कर रहे हैं। तो इन्होंने अभी मुझे यही बोला था कि मुझे एक बेहतरीन टोनर आप दे दो बना के, जिससे कि बाल बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएं, क्योंकि कई बार है ना हमारी रूट्स है ना ये वीक होती है, ठीक है। और डैंड्रफ की प्रॉब्लम, तो नाज़नीन दी को अभी डैंड्रफ की प्रॉब्लम नहीं है, पहले थी तो देखिए डैंड्रफ जो है इनके जा चुका है, क्योंकि ये ऑयल प्रॉपर लगा रहे हैं ना, तो ये कहीं कहीं पर आपको दिखेगा डैंड्रफ, बहुत ही लाइट कम है ना, बहुत ज़्यादा नहीं है। सो ये देखिए बहुत ज़्यादा वगैरह नहीं है, कम है। तो ये जो है टोनर, ये डैंड्रफ के ऊपर भी बहुत ही अमेजिंग काम करने वाला है, बहुत ही ज़्यादा असरदार है। अगर आपको ये समझ लो बहुत ज़्यादा डैंड्रफ की शिकायत है तो आप ये वाला टोनर बना लीजिए और आपके Hair growth बहुत ज़्यादा फास्ट करेगा, आपके जो रूट्स हैं ना उसे मजबूत करने के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है ये, ठीक है। और हेयर की रीग्रोथ भी होगी, हेयर रूट्स स्ट्रांग होगी और साथ में आपका डैंड्रफ भी जाएगा। ओके, तो अभी मैंने ये टोनर बनाया, सो यहाँ पर आप देख सकते हैं इतना बना है और इसको अब यूज़ कर रहे हैं नाज़नीन दी, उसके बाद मैं भी यूज़ करूँगी, ठीक है। ये लीजिए। सो, यहाँ पर ये इस तरह से प्रेस कर ये आपको निकालना है। देखिए हम लोग जब स्प्रे बॉटल से लगाते हैं ना तो सबसे बेस्ट ये रहता है कि स्प्रे से आपके स्कैल्प के ऊपर अच्छे से सभी जगह वो लग जाता है, है ना, और मतलब हर एक जगह लग जाता है, बालों पर भी, जड़ों में भी, है ना, हर जगह। तो इस तरह से रूट्स आप पूरी अपने कवर कर लें और अपने स्कैल्प पे और बालों पे इस तरह से इसको लगाएं, जैसे ये लगा रहे हैं, ये देखिए इस तरह से। और जहाँ पर बाल कम है वहां पर भी लगाइएगा, ठीक है। सो, यहाँ पर पीछे की साइड में इनके मैं स्प्रे कर रही हूँ, है ना। ये देखिए आप बालों को ऐसे करते रहिए, हाँ दूर दूर करिए जैसे, क्योंकि रूट्स पे सब जगह हमारे से नहीं लगता है ना, तो आप लोग भी घर पे किसी भी की भी हेल्प लेकर और इस तरह से है ना लगा सकते हैं, ठीक है। काफ़ी अच्छा है। और इसको लगाने के बाद में गाइस आप लोग ऐसे ही रख सकते हैं, आपको ज़रूर नहीं है बालों को वॉश करने की ज़रूरत नहीं है कि आप बालों को धोएं, ऐसा कुछ भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि इससे बाल बिल्कुल भी हार्ड नहीं होंगे, आपके बाल है ना इससे सॉफ्ट ही रहेंगे। तो इसको आप लगाकर और ऐसे ही छोड़ दें, ठीक है। और ये देखिए रूट्स, रूट्स पे ये जो एंड्स है ना बालों की, जो नीचे के एंड्स, यहाँ पर दो मुँहे बालों की बहुत ज़्यादा शिकायत हो जाती है, तो आप लोग यहाँ पर भी अच्छे से स्प्रे करें, हर चीज़ यहाँ पर लगाएं। काफ़ी गर्ल्स और काफ़ी लोग होते हैं जो ऊपर ऊपर लगा लेते हैं और पूरा लेंथ और ये छोड़ देते हैं, तो लेंथ को और छोड़ना नहीं है, इस तरह से आपको पूरा करना है स्प्रे, है ना। तो पूरा स्प्रे होगा तो आपके बालों की एक एक मतलब रूट्स, एक एक जड़, एक एक चीज़ पे अच्छे से लगेगा ना, तो वो सब स्ट्रांग होंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से, और अभी तो समर है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आप लोग आराम से लगा सकते हैं। तो इसको रोज़ एवरी डे आपको अपने पूरे बालों में लगाना है और छोड़ देना है बस, ठीक है। और हाँ, जिसने ऑयलिंग कर रखी है तो ऑयलिंग के बाद भी आप लगा सकते हैं, मतलब ऑयल लगे हुए बालों में भी लगा सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने पूरा देखिए पीछे अच्छे से लगा दिया और आप भी किसी की हेल्प लेकर लगा लीजिएगा। सो दी नाज़नीन दी के हो गया टोनर एप्लीकेशन। और अब ये हल्का सा क्या करना है आपको, अपने फिंगर टिप से मसाज करनी है, ठीक है। तो इससे ये पूरा है ना अंदर चला जाएगा। तो आप इस तरह से देखिए मसाज कर लें। सो, कैसा लगा नाज़नीन दी आपको टोनर एप्लीकेशन करके? हम्म,
अभी तो बहुत अच्छा लग रहा है। अब देखिए वॉश करेंगे फिर बाल कैसे होते हैं।
और खुशबू कैसी आ रही है, इतनी अच्छी आ रही है। देखिए नेचुरल जो चीज़ें होती हैं उनकी खुशबू ही अलग होती है। तो इसमें जो जो हमने सौंफ, दालचीनी है ना, स्टार जो है वो, और ये सब चीज़ें जो डाली ना, जिंजर, तो इसकी खुशबू बहुत ही प्यारी आ रही है। ये देखिए ये इस तरह से इन्होंने लगा लिया है, हल्की सी मसाज कर ली। और उसके बाद में आप चाहें तो बालों को ओपन भी रख सकते हैं, आप चाहें तो इस तरह से बन बना कर छोड़ सकते हैं, ठीक है। और अभी कंघा नहीं करना है, थोड़ी देर जब तक बाल ड्राई ना हो इसको ऐसे ही छोड़ दें। तो आप लोग भी बन बनाकर और ऐसे छोड़ दीजिए, ओके। ये देखिए ये हो गया नाज़नीन दी का एप्लीकेशन। देखिए गाइस मैंने इनके पूरा लगा दिया, फिर भी इन्होंने वापस से इसको उठा ली है शीशी को और फिर से ये अपने बालों में पूरा कर रहे हैं। ये कह रहे हैं एक भी बाल मेरा ड्राई नहीं रहना चाहिए। तो अब देखो मैंने करने के बाद में फिर से ये खुद से कर रही हैं। इनको ऐसा है कि बस जो चीज़ अब बना दी, इनको पता है ना कितनी पावरफुल रेमेडीज होती है मेरी, तो ये है ना उसका इतना मतलब फायदा उठाती है कि नहीं बस मैं अकेली लगाऊंगी।
मतलब थोड़ा ज्यादा लगना चाहिए ना, आपने बहुत
ज्यादा तो हमने ज्यादा ही तो लगाया आपके <laughs> कहाँ कम लगाया गाइस, आप लोग बताओ कमेंट करके।
नहीं, आपने बहुत कम लगाया।
मैंने ज्यादा लगाया था ना इनके पूरे बालों पे, सब जगह लगाया था, फिर भी इनको सब्र नहीं आया, इन्होंने हाथ में लेके खुद से लगा रहे हैं, मतलब पूरे बालों को इनको गीला करना है अच्छे से।
हम्म।
फिर आपने सही नहीं लगाया था और अब आगे करके, और हाँ इस तरह से आप लोग कर सकते हैं, इन्वर्जन मेथड भी करिए, बालों को पूरा आगे करके और फिर अच्छे से लगाइए, है ना। इससे ब्लड फ्लो अच्छा रहता है और आपके बालों पे भी लग जाता है और Hair growth भी फास्ट होती है। सो ये इस तरह से अब अपने और लगा रहे हैं। हमारे लिए रख दीजिए, बहुत है बहुत है, अब एक दिन में ही ख़त्म हो जाएगा ये, फिर से बनाना पड़ेगा कल। दो दिन तो एटलीस्ट चलने दें। और ये शायद मुझे लग रहा है कि दो तीन दिन, दो दिन चलेगा बस, क्योंकि हम दोनों एप्लीकेशन कर रहे हैं ना, तो ये दो दिन में ख़त्म होने वाला है। हाँ यहाँ पर लगे, यहाँ से थोड़ा सा ड्राई दिख रहे हैं बाल। और खुशबू बहुत प्यारी आ रही है इसकी। आप लोग भी जल्दी से सब लोग बना लेना, ठीक है। ये जो टीनेजर, टीनेजर नहीं सॉरी, हाँ ये सिस्टर्स चैलेंज जो चल रहा है लॉन्ग हेयर के लिए, उसी के लिए बहुत ही अमेजिंग अमेजिंग रेमेडीज़ है ये, ठीक है। और इससे हंड्रेड परसेंट बाल लंबे भी होंगे और थिक भी होंगे, ओके। सो आप लोग भी स्टार्ट कर दिए, क्योंकि हम लोगों ने तो स्टार्ट कर दी है ये, और ये हमारी थर्ड रेमेडी है, थर्ड है ना।
हाँ, थर्ड।
ठीक है गाइस, तो देखिए ये लगाती रहेंगी जब तक मैं इनको मना नहीं करूँगी ना, तब तक ये अपने बालों में लगाती ही रहेंगी। तो चलिए अब मैं भी लगा लेती हूँ, ठीक है। तो गाइस अब मैं लगा लेती हूँ। मैंने अपने बालों को सुलझाया नहीं क्योंकि मेरा कॉम्ब ऊपर रखा है, लेकिन आप लोग जरूर सुलझा लेना, ठीक है। नहीं कर रही हूँ, ठीक है, क्योंकि मेरा अलग है और मेरा मतलब ऊपर रूम में रखा हुआ है इसलिए। तो आप लोग को भी मैं बता देती हूँ, एक दूसरे का कंघा यूज नहीं करें, आप अपना खुद का ही कंघा यूज करें, ठीक है।
सो गाइज़ यहाँ पर दोनों ने ही एप्लीकेशन कर ली है, आप लोग देख सकते हैं। नाज़नीन दी की भी फुल एप्लीकेशन हो गया और मेरा भी बालों में अच्छे से एप्लीकेशन हो गया है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो पूरा टोनर ख़त्म हो गया सिर्फ एक एप्लीकेशन में। ये देखिए मैं आपको शो कर रही हूँ, सिर्फ थोड़ा सा बचा है। तो मैंने कहा चलो इसको बचाने से क्या मतलब, मैं पूरा लगा ही लेती हूँ। तो हम दोनों के पूरा आज ही टोनर बना और आज ही ख़त्म हो गया, ठीक है। और बहुत ही अच्छा टोनर है, ठीक है। तो आप लोग भी इसे बना लीजिएगा ज़रूर और लगा लेना इसको, ठीक है। और आप लोग गर्मी है तो इसे फ्रिज में रख सकते हैं, लेकिन फ्रिज जब लगाएं तो उससे दो तीन घंटे पहले फ्रिज से बाहर निकाल लें, ठंडा ठंडा न लगाएं, ठीक है। ये हमारा आज का एप्लीकेशन। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। तो ये वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, आपका एक लाइक मुझे और नाज़नीन दी को बहुत खुशी देगा। हम लोग देखेंगे कि इतने लाइक्स आपने किए हैं, तो प्लीज़ लाइक्स जितने ज़्यादा हो सके करिएगा। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी कर दीजिएगा, ठीक है। और चलिए मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।